नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हाल ही के दिनों में भारत सरकार सोशल मीडिया पर पब्लिश होने वाले कंटेंट को लेकर काफ़ी सख्त है। इस संदर्भ में बहुत सारे अकाउंट्स ब्लॉक किए जा चुके हैं, यूट्यूब चैनल्स को ब्लॉक किया जा चुका है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सब कब से होना शुरू हुआ? जब से नई आईटी गाइडलाइंस इशू की गई हैं देश में। इस कड़ी में एक और account which is the government of Pakistan या pakistan गवर्नमेंट का जो Twitter अकाउंट है उसको भी भारत में ब्लॉक कर दिया गया है। तो अगर आप जाकर एक्सेस करना चाहेंगे pakistan गवर्नमेंट का अकाउंट जो ऑफिशियल हैंडल है, तो आपको अकाउंट विदहेल्ड देखने को मिलेगा। ठीक है, क्या है पूरी न्यूज़, क्यों ये किया गया, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। पहले आर्टिकल्स देख लेते हैं। दीज आर दी आर्टिकल्स जो सोशल मीडिया मतलब इंटरनेट पर आपको मिल जाएंगे, नॉट सोशल मीडिया। चलिए न्यूज़ समझ लेते हैं, न्यूज़ देख लेते हैं। तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, Twitter account of Pakistan government इसको विदहेल्ड कर दिया गया था भारत में, केवल भारत में इसको ब्लॉक किया गया है, ठीक है, नॉट एवरीवेयर एल्स। तो भारत में इसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं अब हम लोग। सैटरडे को ये डिसीजन लिया गया, जहां पर ट्विटर ने कहा कि ये डिसीजन जो लिया गया है वो लिया गया है after a legal demand that came from centre. Centre government ने ट्विटर को ये लीगल डिमांड भेजी इस अकाउंट को विदहेल्ड, विदहेल्ड करने की या ब्लॉक करने की, जिसके बाद ट्विटर ने ये किया उसके रिस्पॉन्स में। यहाँ पर एक रिपोर्ट है ट्विटर की इसी साल की, जिसमें ये बताया गया था कि भारत दूसरे नंबर पर आता है विश्व में for asking the details platform user information. जो भी प्लेटफॉर्म पर यूज़र है उनकी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए ट्विटर को भेजते हैं मैसेजेस या डिमांड्स की जाती हैं। दूसरे नंबर पर भारत आता है इसमें, और वहीं पर टॉप पाँच कंट्रीज़ में से है जिसमें इशू किए गए हैं content blocking orders to Twitter कि आप कंटेंट को ब्लॉक कीजिए। तो India दूसरे नंबर पर है यूज़र इन्फॉर्मेशन जानने के लिए नोटिस भेजने में, और पांच टॉप पांच कंट्रीज़ में है जहां पर कंटेंट ब्लॉकिंग ऑर्डर्स दिए गए हैं ट्विटर को। ठीक है ना, जहां मैं आपको ये बता दूं कि pakistan का ट्विटर हैंडल जो है pakistan गवर्नमेंट का, सिर्फ इसको फ़िलहाल ब्लॉक किया गया है भारत में। इसके बाकी जो अकाउंट्स हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जैसे फेसबुक, यूट्यूब या इंस्टा पर, उनको अभी विदहेल्ड नहीं किया गया है। यहाँ पर अभी ये क्लियर नहीं है कि ऐसा डिसीजन क्यों लिया सरकार ने कि उनका ऑफिशियल जो ट्विटर हैंडल है government of pakistan का, उसको हटाने की बात या उसको ब्लॉक करने की भारत में। लेकिन ये हम ज़रूर रिलेट कर सकते हैं कि ये जो ऑर्डर आया है ये पीएफआई यानी Popular Front of India which is an Islamist organisation, उसके बैन करने के बाद और उसके जो भी अकाउंट थे सोशल मीडिया के उनको विदहेल्ड करने के बाद ये डिसीजन लिया गया है। तो ये हो सकता है कि इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन है, इसको भारत में बैन किया गया हाल ही में, जिसके बाद कुछ रिस्पॉन्स आया होगा pakistan से और उसको ध्यान में रखते हुए ये अकाउंट विदहेल्ड कर दिया गया है ट्विटर का। ठीक है, इसी के बारे में और ज़्यादा डिटेल में बात करते हैं, बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर दोस्तों, for my all my class update, schedules and PDFs. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी स्पेशल क्लास और प्लस कोर्सेज के लिए। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10 here.
Now, why Unacademy? Because Unacademy gives you widest choice of educators, unlimited views on lectures, doubt solving sessions, etc. along with the results. चलिए, यहाँ पर ट्विटर ने ये नोट किया कि लास्ट मंथ जो थे 2021 के, 2021 के लास्ट सिक्स मंथ्स में टोटल जो 326 डिमांड्स आई ट्विटर को, 326 लीगल डिमांड्स आई। ना ये लीगल डिमांड्स आप दो बार सुन चुके हैं अभी तक सेशन में, टूवर्ड्स अभी मैं आगे आपको बताती हूँ किस तरह की डिमांड्स होती हैं जिसमें लीगल डिमांड का मतलब क्या होता है, ठीक है। 326 लीगल डिमांड्स आई हैं जिसमें कंटेंट ब्लॉक करने के लिए डिमांड्स की गई हैं by various countries of verified journalist and news companies. जो जर्नलिस्ट हैं, न्यूज़ कंपनीज हैं, उनके ब्लॉक कंटेंट को ब्लॉक करने के लिए डिमांड्स आई। इन 326 में से 114 यानी कि एक तिहाई डिमांड्स अकेले भारत से गई हैं, ठीक है। वहीं अगर टॉप फाइव नेशंस की बात करें जिन्होंने डिमांड की है, उसमें टर्की, रशिया, pakistan भी आता है along with India in issuing such demands और टू ट्विटर। Now Twitter ने कहा कि तीन सौ उनचास अकाउंट, 349 अकाउंट जो है वेरीफाइड जर्नलिस्ट के और न्यूज़ आउटलेट्स के located around the world were subject to 326 legal demand. जैसा कि मैंने आपको बताया, इसमें कंटेंट हटाने की बात की गई, which is a 103% increase, 103% का एकदम बढ़ोतरी देखी गई है इस नंबर में सिंस द प्रीवियस पीरियड। मतलब 2021 में फर्स्ट हाफ जनवरी से जून तक अगर कंपेयर करें सेकेंड हाफ में जुलाई से दिसंबर तक वाले हाफ में, तो इसमें इंक्रीज 103% का देखा गया है अक्रॉस द ग्लोब। और जो स्पाइक है वो लार्जली एट्रीब्यूट कर रहा है to legal demand submitted from India, Turkey, Russia and Pakistan, also USA. USA भी है, यूएसए एक्चुअली नंबर वन पर है यहाँ पर। चलिए अब as per Twitter guidelines government information request, जो सरकार ऐसी इंफॉर्मेशन रिक्वेस्ट भेजती है ना, वो लीगल आप डिमांड्स पढ़ रहे थे ना बार बार, ट्विटर गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग अगर सरकार इस तरह की इंफॉर्मेशन रिक्वेस्ट भेजती है वो दो तरह की हो सकती है, include both emergency and routine legal demand. मतलब कोई इमरजेंसी डिमांड हो सकती है, लीगल डिमांड हो सकती है, जिससे कि जो अकाउंट इन्फॉर्मेशन है वो भेजी जा सकती है लॉ इन्फोर्समेंट को या किसी भी गवर्नमेंट एजेंसी को। ट्विटर से ऐसा रिक्वेस्ट किया जा सकता है इन दो चीज़ों पर, ठीक है। यहाँ पर रूटीन रिक्वेस्ट का मतलब हुआ जो लीगल डिमांड्स हैं जो इशू की जाती हैं सरकार के या किसी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के द्वारा, subpoenas, court order, search warrant के फॉर्म में, that compel Twitter to turn over account information. Compel करती है कि आपको ये टर्न ओवर करनी है अकाउंट इन्फॉर्मेशन, सही, ठीक है। वहीं ट्विटर का कहना है कि it may disclose the account information to law enforcement agencies and respond to a valid emergency request. अगर इमरजेंसी रिक्वेस्ट की बात की जाए तो ट्विटर के पास एक चॉइस है कि वो डिस्क्लोज कर सकता है अगर जायज़ इमरजेंसी रिस्पॉन्स है, if it is provided with sufficient information, अगर सही इन्फॉर्मेशन यहाँ दी गई है। सो सिंपल भाषा में बताती हूँ, जो लीगल डिमांड्स है Twitter has to respond to that, लेकिन अगर इमरजेंसी डिमांड है तो वहाँ पर एक जस्टिफाइड रीज़न होना चाहिए, तभी ट्विटर उस पर रिस्पॉन्स करेगा। Which, which means like a support a good faith belief that there is an immediate threat involving danger of death, serious physical injury of person, और कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो थ्रेट को अवर्ट कर सकती है, मिटिगेट कर सकती है। मतलब इन कंडीशंस में, यहाँ पर इमरजेंसी वाली सिचुएशन में कंडीशंस अप्लाइड हैं कि Twitter can respond, can withheld the response. ठीक है, चलिए अब जून की अगर मैं बात करूँ, जून में ही Twitter in India banned official accounts of Pakistan embassies in UN, Turkey, Iran and Egypt. Embassies जो अलग अलग जगह पर हैं, यहाँ पर भारत के कहने पर यह भी बंद किया गया। अगस्त में ही भारत में आठ यूट्यूब बेस्ड न्यूज़ चैनल्स को ब्लॉक किया है, जिसमें एक pakistan से ऑपरेट कर रहा था। तो केवल ट्विटर हैंडल्स ब्लॉक नहीं किए जा रहे हैं, बाकी सोशल मीडिया पे भी ऐसा हो रहा है। And we already discussed the YouTube वाला इशू, जहाँ पर यूट्यूब चैनल्स और यूट्यूब वीडियोस को ब्लॉक किया गया है। One Facebook account for posting fake and anti India content online. तो अगस्त में ये कार्रवाई भी की जा चुकी है। इसी के साथ अभी तक अगर बात करें, अभी तक सेंट्रल गवर्नमेंट ने ब्लॉक कर दिए लगभग सौ यूट्यूब चैनल्स, चार फेसबुक पेजेस, पांच ट्विटर अकाउंट्स और तीन इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम अकाउंट्स। सभी सोशल मीडिया पर ये गाज गिर रही है for spreading hate content against India. Bharat के खिलाफ hate content, you please correct the spelling, फैलाने के आरोप में। तो सिंपल रीज़न भी एक्चुअली यही है कि भारत के विरुद्ध चीज़ें नहीं आप बोल सकते हैं। इस संबंध में अगर हम रूल्स की बात करें तो section 69 A of information technology act 2000 ये एम्पावर करता है केंद्र सरकार को कि वो ब्लॉक कर सकते हैं कोई भी ऑनलाइन कंटेंट या प्रिस्क्राइब कर सकते हैं पनिशमेंट भी। ये अधिकार आईटी एक्ट 2000 में दिया गया अंडर सेक्शन 69 ए। ये प्राइमरी लॉ है जो डील करता है साइबर क्राइम और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से, कॉमर्स के संबंध में भारत में। Section 69 A of the IT act 2000 ये एम्पावर करता है गवर्नमेंट को कि वो रिस्ट्रिक्ट कर दे एक्सेस टू एनी कंटेंट। कोई भी ऐसा कंटेंट है उसका एक्सेस रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है भारत सरकार के द्वारा अगर वो देश की संप्रभुता, इंटीग्रिटी सिक्योरिटी, इन सब चीज़ों के संबंध में है, उनको हैम्पर कर रहा है, उनको नुकसान पहुंचा सकता है, हाँ, हानि पहुंचा सकता है, या फिर पब्लिक रिलेशन, फ्रेंडली रिलेशन है हमारे किसी फॉरेन स्टेट से या पब्लिक ऑर्डर है, इन सबको अगर कोई खतरा होता है तो ऐसे में सरकार के पास ये अधिकार है कि वो रिस्ट्रिक्ट कर सकती है access of any to that content. Section 69A इसके अलावा केंद्र सरकार को इनेबल करता है कि वो ask, it can ask any agency of the government, कोई भी सरकारी एजेंसी को या फिर किसी इंटरमीडियरी को, सोशल मीडिया इंटरी को, इंटरमीडियरी को, जिसमें गाइडलाइंस भी इशू की गई हैं हाल ही में, कि वो ब्लॉक करें access to public of any such information. तो इंटरमीडियरीज को ये कहने के लिए भी अधिकार दिया गया है 69A में। जनरेटेड, ट्रांसमिटेड, रिसीव्ड और स्टोर्ड और hosted on any computer resource, कोई भी ऐसी request for blocking access must be based on reasons given in writing, legal demand की तरह होनी चाहिए। यहाँ पर इंटरमीडिएरी एथिक्स गाइडलाइंस भी हैं जिसके बारे में ऑलरेडी हम पहले बात कर चुके हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा, आपको पूरी चीज़ ये समझ में आएगी, IT act भी समझ में आएगा। यहाँ पर सिर्फ मैंने 2000 की बात की, मैंने रीसेंट अमेंडमेंट यहाँ पर डिस्कस नहीं किया आप लोग के साथ क्योंकि मैं पिछले अपने एक वीडियो में इसको डिस्कस कर चुकी हूँ। ठीक है, Unacademy से जुड़ने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10 to avail the best discount that is available on the platform. ये आप किसी भी Subscription के लिए यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा अभी फ़िलहाल आप मतलब ले सकते हैं CSE notes, CSE notes 2.0 lowest price पर आपको मिल रहे हैं। यहाँ अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर डिस्काउंट भी मिल जाएगा, जो भी बेस्ट डिस्काउंट अवेलेबल होगा platform पर। These notes comprise of 20 UPSC CSE books, comprehensive coverage है हर टॉपिक की, इंटीग्रेशन है UPSC मेंस क्वेश्चंस के, टाइमलाइन, माइंड मैप्स और सारे कंटेम्प्रेरी इश्यूज भी इसमें कवर किए गए हैं। बैचेस 29 सितंबर से शुरू हो चुके हैं हमारे, अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। इसी के साथ साथ लोन फैसिलिटी भी है, अगर फाइनेंशियल इश्यूज हैं तो लोन फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जा रही है। यहाँ पर आपका E M I is as low as 4364 per month, मतलब 4500 रुपये की कम ई एम आई पर अपनी UPSC की तैयारी आप बहुत ही बेहतर तरीके से कर सकते हैं Unacademy लोन फैसिलिटी के साथ। मेंस टेस्ट सीरीज platform पर ऑलरेडी, ऑलरेडी लाइव है, अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। मेंस के साथ साथ ऑप्शनल एंथ्रो, पबैट, ज्योग्राफी और मैथमेटिक्स के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है एक्चुअली, आप ये भी एनरोल कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए। साथ ही डाउट ब्राउज फीचर भी जाकर आप एक्सप्लोर कर सकते हैं इन तीनों स्टेप्स को फॉलो करते हुए, and you can resolve all your doubts and queries and confusions also. So that's it from my side. Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that आपको हमारी लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में पता लगता रहे। God bless you. Take care.